चुनाब समीप आते ही केंदर सरकार की योजनाय लावार्तियों तक पहुंचे इस परियास में लगतार भाजपा कारे कर रही है। जंगलों से लकड़ी लाकर चुहला जलाना पड़ता था। ऐसी महलाओं का स्वास्ते चूले में निकले धूए की वज़ा से हमेशा खराब रहने की संभाबने बनी रहती थी। इस मौके पर गैस कनेक्शन प्राप्त कर चुकी महलाओं ने खुशी जाहर करते हुए कहा कि उन्हें आज देश के परधान मंत्री निरेंदर मोदी द्वारा चलाईगी उजला योजना के तहत निशुलक गैस का कनेक्शन दिया गया है। जिसे पाकर भै बहुत खुश हैं क्योंकि अब तक बहुत जंगलों से लकडी लाकर ही चुहला जलाती आई हैं लेकिन अब गैस कनेक्शन होने की बज़ा से जंगल जाना नहीं पड़ेगा और उनका समय वो स्वास्थे भी ठीक रहेगा। हमारे पास कोई गेस कनेक्शन नहीं था और हमें लकडी आई कठी करनी पड़ ती जंगलों में जाकर और फिर इससे भी धुवे से कोई बीमारी आउत्पन होती है और अब हमें फ्रीक जो एकनेक्शन मिला है इससे हमें बीमारियों से भी दूर रखेगा ये और हम अपना टाइम भी बचेगा और हम सब कुछ अपनी ये कर सकते हैं और आज मुझे गैस कनेक्शन मिता है तो मैं बहुत शुकर गुजार हूं मोधी सरकार की कि उन्होंने मिलब हर एक महिला के लिए जो ये ओफर नहीं कर पाती थी उनके लिए सब के लिए गैस कनेक्शन का वो किया है तो इसलिए मैं बहुत आवहारी हूं मोधी सरकार की कि हमें ये सुविदा मिली और पूरी दुनिया में जिन जिनके घर पे भी नहीं था उन सबको ये सुविदा मिल रही है तो इसलिए मोधी सरकार का बहुत आवहारी हूं और अपने जितने भी लोग हैं जितनी भी महि जो जिनके घर पे नहीं थे गैस कनेक्शन नहीं थे और उनके में तब बहुत मुश्किल जाके उनको ये हर एक चीज वो करनी पड़ दी थी आज परधान मंत्री उज्जुला योजना तथा हिमाचल सरकार के द्वारा संचालित ग्रीन इसुबदा योजना के अंतरगत फ्री गैस कनेक्शन यहाँ पे 60 लोगों को वितरत किये गए और मुझे खुशी की बात है कि सोलन में 942 फ्री गैस के कनेक्शन अब तक हम इन विविन अजेंसी के माध्यम से बाढ़ चुके हैं मैं सभी जो वेनफिसरीज हैं उनको बदाई देना चाहता हूँ और आदने परदान मंतरी निरंदर मोधी जी को भी बहुत बहुत नवाद करना चाहता हूँ कि ऐसे लोग जो अभाब में जो पैसों की कमी के कारण जो बहने जो माताएं गैस के कनेक्शन नहीं ले सकती थी उनको ये विशेश योजना चलाकर आदनी मोधी जीना बहुत रात दी है और हमारा जो ये लक्षया जो सोलन जिला के लिए जो 3728 का लक्षया था उसको भी हम हमने आचीव कर लिया है इसके लिए मैं विवाग को बहुत बहुत बदाई देना चाहता हूं